उनको एकदम नज़रों से गिरा के भद्दे भद्दे गालियाँ दे के और टोटली जो है उनको रिजेक्ट कर दिए, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। वो जो ऑटो वाली तीन पहिए की सरकार है, वो बिना जनादेश वाले लंगूरों की, वो एक नंबर का भट्टेबाज Kejriwal, Azam Khan है, Ateek Ahmad है, मुख्तार Ansari है, ऐसे जितने हरामखोर है वहाँ पे। लखनऊ में कोशिश करे थे, एक नाइट में जूते मार मार के मार मार के राइट कर दिया, ना Shaheen Bagh हुआ ना कुछ हुआ। आम आदमी पार्टी का एक गलीज आदमी है सोमनाथ भारती, वो जाके वहाँ Modi के योगी जी के बारे में बड़बड़ करा, क्या हुआ, खींच के दिए ना तो राइट हो गया नहीं होगा, बाहर माफ़ी मांगते निकला वहाँ से। जय श्री राम, हर हर महादेव। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करना, इसको शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर से दबाना ताकि सारी नोटिफिकेशन आप लोगों को रेगुलरली मिलती रहे। और कमेंट सेक्शन में जाके अपने व्यूज़ शेयर करना। दोस्तों आज के वीडियो में अपने लोग ना एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेंगे, इसके अंदर अपने कुछ समझने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली अपने भारत देश को किसकी ज़रूरत है। अभी जो पॉलिटिकल अभी डिसबैलेंस चल रहा है, जो अभी जो हिसाब से चल रहा है, अभी Bengal में वायलेंस चल रहा और सब कोरोना का सेकेंड वेव चल रहा है, जो चीन का साजिश है बोल के आज खुलासा हुआ है टीवीओ में। तो ये अपने अपन डिस्टिंग्विश करेंगे कि हिंदू सनातन अपने लोग इसको कैसा टैकल करना, क्या क्या इसके अंदर करना है। इसमें मैं कंपैरिजन करना चाहूँगा इसके अंदर नरेंद्र Modi जी और हमारे योगी जी, दोनों में डिफरेंस क्या है। अब मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया में बहुत गाली गलौज हो रहा है नरेंद्र Modi के अगेंस्ट में, अमित शाह के अगेंस्ट में, Modi सरकार के अगेंस्ट में, और होनी भी चाहिए क्योंकि हरकत उन लोग की वैसी है। मगर एकदम उनको एकदम नज़रों से गिरा के भद्दे भद्दे गालियाँ दे के और टोटली जो है उनको रिजेक्ट कर दिए, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। अपने को सोचना पड़ेगा कि दोनों में डिफरेंस क्या है, नरेंद्र Modi में और योगी के अंदर। क्यों क्यों अपने लोगों को एक बैलेंस्ड बैलेंस टीम चाहिए हिंदू और सनातन को बचाने के लिए। देखो मैं बता दूं इसके अंदर योगी जी और Modi जी में डिफरेंस क्या है। Modi जी का बैकग्राउंड जो है संघ का बैकग्राउंड है, आरएसएस का बैकग्राउंड है उनका, और वो जो है ना एक वेरी वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर और डेवलपमेंट में काम, डेवलपमेंट के लिए काम करने वाले एक ऐसे वर्ल्ड लीडर है। जो उनकी क्वालिटीज़ है ना वो मैच नहीं कर सकता कोई भी आज अपने पूरे कंट्री में, उनके ऐसा वर्ल्ड में भी लीडर नहीं है जो उनकी क्वालिटीज़ को मैच कर सकता।
डेवलपमेंट के अंदर और कंट्री को आगे लेके जाने के लिए, बाहर के देशों के साथ रिलेशन रखने के लिए एक उनका अलग स्टेचर है जो फ़िलहाल कोई भी मैच नहीं कर सकता। मगर अभी देश में ज़रूरत क्या चीज़ की है, देश में ज़रूरत क्या चीज़ की है? अभी हिंदू सनातन बचाने के लिए ज़रूरत क्या है? Bengal में हिंदू जूते खा रहे, महाराष्ट्र के अंदर वो जो ऑटो वाली तीन पहिए की सरकार है, वो बिना जनादेश वाले लंगूरों की, वो लोग भी जो है चिढ़ा रहे वहाँ पे। और वो खुजली वाला वो एक नंबर का बट्टेबाज Kejriwal, वो लोग भी जो है उसकी भी गैंग पूरे हरे लंपट, ये अपने क्या बोलते हैं इसको, लेफ्ट लंपट, ये लोग क्यों Modi जी को जो है इतना चिढ़ा रहे और Modi जी क्यों नहीं कर पा रहे? इतना स्लो डिलेड अप्रोच, किसान Andolan रहो, Shaheen Bagh रहो या कोई भी ऐसा Andolan रहो, वो ऐसा सड़ने के लिए छोड़ देते जिसके वजह से हिंदू मर रहा और हिंदू को मुश्किल हो रहा। अब देखो इसके अंदर मैं बैकग्राउंड बताया ना, उनका संघ का बैकग्राउंड है, दो स्टेप आगे पचास स्टेप पीछे। नरेंद्र Modi को अपनी छवि की बहुत ज़्यादा चिंता रहती है, इंटरनेशनल में क्या बोलेंगे, वर्ल्ड के अंदर एक इमेज बन गया। हिंदुओं की चिंता है नहीं बोल के नहीं, मगर सबसे बड़ी चिंता उनको है अपने खुद की इमेज की, कि वर्ल्ड में क्या उनको बोलेंगे, क्या बोलेंगे ये। तो इसमें देखो डिफरेंस Modi में और योगी में क्या है। योगी जी आते हैं नाथ संप्रदाय, नाथ संप्रदाय जो है ना, वहाँ वो उनका बैकग्राउंड है। उनके जो गुरु है अवैद्य अवैद्यनाथ, उनके जो गुरु है दादा गुरु दिग्विजयनाथ, ये लोग कैसे बैकग्राउंड से है, कैसा गोरखनाथ पीठ में ट्रेनिंग मिलता, वो एक डिफरेंट चीज़ है। उसके अंदर क्या है, उसके अंदर सेल्फलेस काम करते, कोई छवि के लिए कभी योगी जी काम नहीं करते। और देखो आप यूपी, अब दोनों में कंपैरिजन आप देखो, यूपी के अंदर Azam Khan है, Ateek Ahmad है, मुख्तार Ansari है, ऐसे जितने हरामखोर है वहाँ पे जो माहौल ख़राब कर रहे थे, भ्रष्टाचार कर रहे थे, अभी कहाँ है सब? पूरे के पूरे जेल में हैं, पूरे बिल्डिंगें तोड़ दिए उनके, उनके पूरे गवर्नमेंट पूरा उसको कब्जा कर ली, उसको कहीं के नहीं बिल्कुल रोड पे लेके आके छोड़ दिए उनको। और जो महा बड़े बदमाश थे वो सब पूरे जो है एनकाउंटर में उड़ा दिए उनको, और जो एनकाउंटर में नहीं उड़े वो पूरे जेलों में सड़ रहे। तो ये, और Shaheen Bagh लखनऊ में कोशिश करे थे, एक नाइट में जूते मार मार के मार मार के राइट कर दिया, ना Shaheen Bagh हुआ ना कुछ हुआ। तो ये है Yogi Style. अभी देश को Modi Style से ज़्यादा Yogi Style की ज़रूरत है, अंडरस्टैंड करने की जरूरत। अब देखो जितने यूपी के अंदर लंपट है जितने भी है पूरे के, अब वो आम आदमी पार्टी का एक गलीज आदमी है सोमनाथ भारती, वो जाके वहाँ Modi के योगी जी के बारे में बड़बड़ करा, क्या हुआ, खींच के दिए ना तो राइट हो गया नहीं होगा, बाहर माफ़ी मांगते निकला वहाँ से।
तो कोई भी बोल के एस्केप नहीं हो सकता यूपी में योगी जी को। ये है नाथ संप्रदाय का ट्रेनिंग, ये है सनातन की ट्रेनिंग, जिसके अंदर कोई भी जूते मार के चले नहीं जा सकता। Modi जी में प्रॉब्लम सबसे बड़ा अभी जो है, देखो बड़े बड़े डिसीजन लिए हो, उसमें कोई डाउट नहीं है कि बड़े बड़े डिसीजन नहीं लिए हो। आर्टिकल 370 निकालना कोई छोटा काम नहीं है, ये बहुत बड़ा काम है। राम मंदिर का भी सुप्रीम कोर्ट के थ्रू से दिख रहा आपको, मगर उसके अंदर Modi जी का भी बहुत बड़ा हाथ है उसके अंदर। बड़े बड़े लिए नो डाउट उसके अंदर, मगर जो जो स्ट्रॉन्ग हैंड से करने का है, जैसा कृष्ण नीति है, चाणक्य नीति है और विक्रमादित्य नीति है, ये ये नीति अप्लाई करने की ज़रूरत है सनातन को बचाने के लिए। मैं आपको बता रहा हूँ ना, देखो अब योगी जी तो पूरे अपने जितने भी जितने भी ये अनवांटेड एलिमेंट्स है पूरे जेल में है, नहीं तो डर के माहौल में वहाँ पे। इधर Modi जी के अपोनेंट्स आप ले लो, Pappu the Buddhu, Sonia, Antonio the Maino, ठीक है, पूरे लंपट सीताराम येचुरी और वो प्रकाश कराट, वो, वो पूरे जितने भी है उसके, और ये जितने हरियाली वाले हैं, वो मोहम्मद साद जो फर्स्ट कोरोना का विलन था, ये लोग को क्या करे Modi जी, कुछ भी नहीं करे, छोड़ दिए इन लोगों को। और जब देखो जब जाली वालों के साथ फोटो ले रहे हैं आजकल, इमेज इमेज बिल्डिंग, अपने को मालूम है कि ये हरे टिड्डे कभी अपने को वोट देंगे नहीं, तो काहे को इनकी चमचागिरी करना, नहीं करना इनकी चमचागिरी। तो यही फ़र्क है Modi जी और योगी जी में। और अभी Modi जी कितने भी अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर रहो, मैं भी उनका बहुत बड़ा फॉलोअर हूँ, कोई डाउट नहीं है उसके अंदर, कभी Modi जी के अगेंस्ट जाऊँगा नहीं, मगर इस वक्त भारत देश को योगी जी जैसा नेतृत्व चाहिए जो तलवार की धार पे इन लोगों को रखना चाहिए। मेन हरियाली वालों को बहुत टू मच कर दे रहे लोग, बहुत ज़रूरी है, यही फ़र्क है। बाकी मैं जितने सनातनियों को देखता हूँ जो गाली गलौज कर रहे हैं Modi को, ये लोग को, ये गलत बात है। आलोचना करो, उनको क्रिटिसाइज़ करो, क्योंकि गलती कर रहे हो लोग, पर गाली गलौज मत करो। आप किसको गाली दे रहे? अपने आदमी को गाली दे रहे। गलती कर रहा तो उसको सुधारने के लिए अपना मौका तो दो ना। मौका नहीं दे के गाली गलौज करे तो और डिप्रेशन में आ जाते, BJP हार जाते, फिर क्या करते, क्या करते फिर? अभी लेडी ठाकुर आ गई ना वहाँ पे। तो ये काम मत करो। हम भी आलोचना करते हैं, मेरे भी वीडियोस देखो आप, मैं भी Modi को क्रिटिसाइज़ करता हूँ, नहीं बोल के नहीं, मगर आज की ज़रूरत है योगी आदित्यनाथ जैसा सॉलिड लीडर जो गुंडों को, लंपटों को डील करना, इनको सूतने की ज़रूरत है, पंपालने की ज़रूरत नहीं है, इन लोगों को पंपालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सुब्रमण्यम स्वामी जो है दो साल से नेशनल हेराल्ड केस के अंदर लड़ रहा है वहाँ पे, वो बुद्धू और एंटोनियो माइनो के अगेंस्ट में। इनकम टैक्स का केस भी पेंडिंग है कोर्ट्स के अंदर, क्यों उसको हियरिंग्स नहीं हो रही उसके अंदर, क्यों उसके पीछे नहीं पड़ रही इनकम टैक्स?
कर सकती ना, ये सब तो Modi गवर्नमेंट के हाथ में है ना, नहीं कर रहे। पता नहीं क्या चीज़ का डर है उन लोगों को। ये डर से हिंदुआ मर रहे, हिंदुओं को सनातन को बहुत नुकसान हो रहा। हाथ जोड़ के सनातन को बोलो, इतनी जोर से आवाज़ करो कि योगी आदित्यनाथ जो है सेंटर में आ जाए और वही हिंदू को बचा सकते। ऐसा ही लीडर हिंदू को बचा सकता, यही कैलिबर का लीडर हिंदुओं को बचा सकता। बाकी अभी जो Modi सरकार की गैंग है ना, मेरे को तो एक भी नहीं दिख रहा है इसके अंदर, पूरे वही है, दो कदम आगे पचास कदम पीछे। क्या इन लोगों को क्या। अच्छा, और एक बात मैं भूल जाऊंगा, फिर ध्यान से निकल जाएगा। आसाम के जो अभी नए सीएम बने आज, हेमंत विश्व शर्मा, वो भी मेरे बहुत फेवरेट हो गए अभी। क्या बात पे वो खुला बोल दिए, जो 34% हरे टिड्डे है वहाँ, हमारे को वोट करने की ज़रूरत नहीं है, हमको आपके वोट की ज़रूरत ही नहीं है, हमको हमारे सनातन हिंदुओं का ही वोट बस है। ये बोलने का दम रखो। Modi जी आपको कभी भी कोई भी मुसलमान वोट नहीं दिया और न कभी ज़िंदगी में देंगा। गालियाँ भी सबसे ज़्यादा आपको ही देता। आप किसका विश्वास जीतने में लगे सोए? छोड़ दो आप, छोड़ दो आप। आप योगी योगी जी को लेके आओ सेंटर में, आप देखो Bengal भी ठीक हो जाता, केरल भी ठीक हो जाता, और जहाँ जहाँ भी ये है ना, हैदराबाद भी ठीक हो जाता, जहाँ जहाँ हरियाली है ना, पूरों की औकात में लेके आ जाते। प्लीज़ अभी लेट मत करो, ये डिले टैक्टिक्स आपका हिंदुओं को बहुत नुकसान कर रहा, मर जा रहे BJP कार्यकर्ता मर जा रहे, हिंदू मर जा रहे। प्लीज़ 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 कोरोना को जो आप फाइट कर रहे हो उसके साथ साथ में सनातन को भी आप बचाने की कोशिश करो, बहुत ज़रूरी है योगी नाथ संप्रदाय का एटीट्यूड लेके आने के लिए। बस यही बोलने का था। जय श्री राम, हर हर महादेव।